आज के लेक्चर में हम सैंडविच या स्क्वीज़ थ्योरम का प्रूफ करेंगे और फिर इसका इस्तेमाल करके एक क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे। मैथमेटिक्स के अंदर सैंडविच थ्योरम थोड़ी सी अजीब बात लगती है, मुंह में पानी भी आ जाता है सैंडविच का नाम सुन के। क्वेश्चन सॉल्व करते हुए भी ये हमारे लिए बहुत हेल्पफुल होता है और इतना हेल्पफुल होता है कि ऐसे ही है जैसे मुंह में पानी आ गया। थ्योरम है क्या? थ्योरम ये कहता है कि अगर आपके पास एक फंक्शन जी एक्स ऐसे, वो दो फंक्शंस एफ एक्स और एच एक्स के दरमियान सैंडविच बन गया है, हमेशा एफ एक्स से ग्रेटर और इक्वल और एच एक्स से लेसर इक्वल है, और आपसे जी एक्स की लिमिट हल नहीं हो रही है। हाँ, आपने लिमिट एफ एक्स की x approaches to c solve कर ली है, लिमिट एच एक्स की x approaches to c solve कर ली है और दोनों का आंसर सेम आ गया है। अगर ऐसा हो गया है तो फिर ये जो फंक्शन जी एक्स था, जो दो फंक्शंस के दरमियान सैंडविच बना हुआ था, इसकी लिमिट का आंसर भी वही नंबर एल ही होगा। जी एक्स की लिमिट हल नहीं हो रही थी आपसे, एच एक्स और एफ एक्स की लिमिट हल हो गई थी और सेम आंसर आ गया था, तो फिर जी एक्स की लिमिट का आंसर भी वही होगा। स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहले हम थ्योरम की स्टेटमेंट देख लेते हैं। अगर ए हमारे पास आर का सबसेट हो और हमारे पास तीन फंक्शंस एफ, जी और एच हों जो ए पर डिफाइन किए गए हों, ये फंक्शंस रियल वैल्यूड हों, और फ़र्ज़ करें आर का एक नंबर सी जो है वो डोमेन ए का लिमिट पॉइंट हो या कह लें क्लस्टर पॉइंट हो, और हमें गिवन ये हो कि डोमेन की तमाम वैल्यूज़ के लिए g x is always greater equal to f x and always lesser equal to h x, एक पॉइंट को छोड़ के लिमिट पॉइंट के अलावा हमेशा ही ऐसा है। और हमने देखा ये है कि जो छोटा फंक्शन है एफ एक्स उसकी लिमिट हल हो गई है, जो बड़ा फंक्शन एच एक्स है उसकी लिमिट सॉल्व हो गई है, और दोनों की limit x approaches to c का आंसर सेम आ गया है। तो ऐसी सूरत में जो फंक्शन दरमियान में है जी एक्स उसकी limit x approaches to c का आंसर भी वही नंबर होगा जो आंसर एफ एक्स और एच एक्स की लिमिट का आया है। थ्योरम की स्टेटमेंट आपको समझ लग गई। थ्योरम में हमें क्या क्या गिवन है? थ्योरम में हमें गिवन ये है कि एफ एक्स की limit x approaches to c और एच एक्स की limit x approaches to c exist कर रहे हैं और जी एक्स एफ एक्स और एच एक्स के दरमियान में है। और क्या प्रूव करना है? प्रूव ये करना है कि limit x approaches to c g x का आंसर एल है।
ज़रा रिवाइज़ कर लेते हैं कि लिमिट का क्या मतलब होता है। अगर हमारे पास एक फंक्शन ए से आर पर डिफाइन हो, सी डोमेन का लिमिट पॉइंट हो, तो हम कहते हैं कि एक्स सी को अप्रोच करने पे एफ एक्स एल को अप्रोच करेगा if and only if her positive epsilon के लिए एक पॉजिटिव डेल्टा मिल जाए कि जब भी आप कोई सा भी एलिमेंट एक्स डोमेन में से लें जिसके लिए एक्स माइनस सी का मॉडुलस ज़ीरो डेल्टा के इन बिटवीन हो तो एफ एक्स माइनस एल का मॉडुलस एप्सिलॉन से लेस होगा। अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो जाए तो फंक्शन की limit x approaches to c का आंसर एफ एक्स के लिए एल होगा, और अगर limit x approaches to c f x L के इक्वल हो तो फिर इस तरह की कंडीशन सेटिस्फाई होंगी। हमें गिवन ये है कि limit x approaches to c f x का आंसर एल है। इसका मतलब ये है कि किसी भी पॉजिटिव एप्सिलॉन के लिए हमें एक ऐसा डेल्टा मिल जाता है कि जब भी x माइनस सी का मॉडुलस ज़ीरो डेल्टा के इन बिटवीन हो तो एफ एक्स माइनस एल का मॉडुलस एप्सिलॉन से लेस है। हमें गिवन ये है कि limit x approaches to c h x का आंसर एल है। इसका मतलब है कि किसी भी पॉजिटिव एप्सिलॉन के लिए हमें पॉजिटिव डेल्टा मिल जाता है कि जब भी एक्स ए में से हो और एक्स माइनस सी का मॉडुलस ज़ीरो डेल्टा के इन बिटवीन हो तो फंक्शन एच के लिए एच एक्स माइनस एल का मॉडुलस एप्सिलॉन से लेस है। ये दो बातें हमें गिवन हैं और हमें ये गिवन है कि जी एक्स एफ एक्स और एच एक्स के इन बिटवीन है, और हमें प्रूव ये करना है कि limit x approaches to c g x is equal to L है। और इसको प्रूव करने के लिए हम कोई सा पॉजिटिव एप्सिलॉन लेंगे और पॉजिटिव डेल्टा ढूंढेंगे कि जब भी एक्स ए में से हो और एक्स माइनस सी का मॉडुलस ज़ीरो डेल्टा के इन बिटवीन हो तो ऐसी सूरत में हमें ये प्रूव करना होगा कि जी एक्स माइनस एल का मॉडुलस एप्सिलॉन से लेस है। कोई सा पॉजिटिव एप्सिलॉन लेने के बाद हमें पॉजिटिव डेल्टा ढूंढना होगा कि जब भी हम एक्स डोमेन में से लें और इस कंडीशन के अकॉर्डिंग लें तो g x minus L modulus हम एप्सिलॉन से प्रूव कर पाएँ। ये बात हमने फाइनली प्रूव करनी है और हमें गिवन ये है कि एफ एक्स माइनस एल का मॉडुलस एप्सिलॉन से लेस है, एच एक्स माइनस एल का मॉडुलस एप्सिलॉन से लेस है किसी भी गिवन एप्सिलॉन के लिए, और हमें गिवन ये है कि जो फंक्शन जी एक्स है वो एफ एक्स और एच एक्स के दरमियान है। हम इस इनक्वालिटी की मदद से ले सकते हैं कि जी एक्स माइनस एल जो है वो एच एक्स माइनस एल और एफ एक्स माइनस एल के इन बिटवीन है। एफ एक्स माइनस एल के मॉडुलस को किसी भी एप्सिलॉन से लेस कर सकते हैं और एच एक्स माइनस एल के मॉडुलस को भी किसी भी एप्सिलॉन से लेस कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल करके हम जी एक्स माइनस एल के मॉडुलस को एप्सिलॉन से लेस शो करेंगे। प्रूफ स्टार्ट कर रहे हैं।
सबसे पहले कोई सा पॉजिटिव एप्सिलॉन ले लेते हैं और चूँकि हमारे पास जो है एफ एक्स की लिमिट सी पर एल के इक्वल है तो किसी भी पॉजिटिव एप्सिलॉन के लिए हमें मिल रहा है पॉजिटिव डेल्टा। उस डेल्टा का नाम हमने डेल्टा वन रख लिया है। इस तरह से मिल रहा है कि जब भी हम डोमेन में से एलिमेंट्स लेते हैं और वो एलिमेंट्स लेते हैं जिनके लिए x माइनस सी का मॉडुलस ज़ीरो और डेल्टा वन के इन बिटवीन है तो एफ एक्स माइनस एल का मॉडुलस एप्सिलॉन से लेस आता है। और इसी तरह से चूँकि limit x approaches to c h x का आंसर एल है तो पॉजिटिव एप्सिलॉन के लिए हमें मिलेगा एक डेल्टा। इस डेल्टा का नाम हम डेल्टा टू रख रहे हैं कि जब भी हम एक्स डोमेन में से लेंगे और एक्स माइनस सी का मॉडुलस ज़ीरो डेल्टा टू के इन बिटवीन लेंगे तो एच एक्स माइनस एल का मॉडुलस एप्सिलॉन से लेस आएगा। ये जो इनक्वालिटी बनी है एफ एक्स माइनस एल का मॉडुलस एप्सिलॉन से लेस है, ये उन एक्स के लिए बनी है जो डोमेन में से हैं और जिनके लिए एक्स माइनस सी का मॉडुलस ज़ीरो और डेल्टा वन के इन बिटवीन है। जबकि ये जो इनक्वालिटी है कि एच एक्स माइनस एल का मॉडुलस एप्सिलॉन से लेस है, ये उन डोमेन के एलिमेंट्स एक्स के लिए हैं जिनके लिए एक्स माइनस सी का मॉडुलस ज़ीरो और डेल्टा टू के इन बिटवीन है। मैंने इन दोनों इनक्वालिटीज़ का इस्तेमाल करके प्रूव करना है कि जी एक्स माइनस एल का मॉडुलस एप्सिलॉन से लेस है। क्या किया जाए? बिल्कुल सही सोच रहे हैं, पहले भी करते रहे हैं। हम ऐसा करते हैं कि डेल्टा वन और डेल्टा टू में से मिनिमम नंबर ले लेते हैं, उसके लिए ये दोनों इनक्वालिटीज़ ट्रू होंगी। तो अगर हम ले लें delta minimum of delta one और डेल्टा टू, तो उस सूरत में जब भी हम वो सारे एक्स डोमेन में से लेंगे जिनके लिए एक्स माइनस सी का मॉडुलस ज़ीरो और डेल्टा के इन बिटवीन है, उन सारों के लिए एफ एक्स माइनस एल का मॉडुलस भी एप्सिलॉन से लेस होगा और उन सब के लिए एच एक्स माइनस एल का मॉडुलस भी एप्सिलॉन से लेस होगा। और ये जो एफ एक्स माइनस एल का मॉडुलस एप्सिलॉन से लेस है और एच एक्स माइनस एल का मॉडुलस एप्सिलॉन से लेस है, इसको हम मॉडुलस की प्रॉपर्टी इस्तेमाल करते हुए कि x का modulus lesser equal to a होगा if and only if x minus a और ए के इन बिटवीन हो। हम लिख सकते हैं इस इनक्वालिटी को कि एफ एक्स माइनस एल जो है वो माइनस एप्सिलॉन और एप्सिलॉन के इन बिटवीन है, और इसको लिख सकते हैं कि एच एक्स माइनस एल जो है वो माइनस एप्सिलॉन और एप्सिलॉन के इन बिटवीन है। और प्रूफ क्या करना चाहते हैं? प्रूव हम करना चाहते हैं कि जी एक्स माइनस एल का मॉडुलस एप्सिलॉन से लेस है। बेसिकली हम ये प्रूव करना चाहते हैं कि जी एक्स माइनस एल जो है वो एप्सिलॉन से लेस और माइनस एप्सिलॉन से ग्रेटर है। क्या ख्याल है, बात बन रही है?
इस बात का इस्तेमाल करते हैं अब कि जी एक्स एफ एक्स और एच एक्स के इन बिटवीन है और थ्रू आउट द इनक्वालिटी हम एल को माइनस कर लेते हैं। F x minus L lesser equal to g x minus L lesser equal to h x minus L है। और एच एक्स माइनस एल किससे लेस है? एप्सिलॉन से, तो हम जी एक्स माइनस एल को एप्सिलॉन से लेस कह सकते हैं। और f x minus L greater है माइनस एप्सिलॉन से, तो हम कह सकते हैं g x minus L greater है माइनस एप्सिलॉन से। तो अगर हम थर्ड और फोर्थ का इस्तेमाल करें तो थ्री और फोर को इस्तेमाल करके हम लिख सकते हैं कि हमारे पास जी एक्स माइनस एल जो है वो माइनस एप्सिलॉन और एप्सिलॉन के इन बिटवीन है। ये जो इनक्वालिटी है ये डोमेन के तमाम पॉइंट्स के लिए होल्ड कर रही है except x is equal to c के लिए। और मैंने ये जो थ्री और फोर का इस्तेमाल किया है ये डोमेन के तमाम पॉइंट्स के लिए नहीं है, ये डोमेन के उन पॉइंट्स के लिए हैं जिनके लिए x माइनस सी का मॉडुलस ज़ीरो से बड़ा और डेल्टा से छोटा हो, यानी x एक तो c ना हो और x c के नेबरहुड में हो और साथ में a में भी हो। तो हमारे पास ये जो इनक्वालिटी है ये उन एक्स ए के लिए है जिनके लिए x माइनस सी का मॉडुलस ज़ीरो और डेल्टा के इन बिटवीन हो। मेरे पास जी एक्स माइनस एल का जो मॉडुलस है वो माइनस एप्सिलॉन और एप्सिलॉन के दरमियान आ गया है और मैंने प्रूव ये करना है कि जी एक्स माइनस एल का मॉडुलस एप्सिलॉन से लेस है। क्या इसकी मदद से ये इनक्वालिटी बन रही है? जी बिल्कुल बन रही है। हमारे पास ये जो मॉडुलस की प्रॉपर्टी है कि एक्स मॉडुलस ए से लेसर इक्वल है if and only if x minus a और ए के इन बिटवीन हो, तो ये जो g x minus L minus epsilon और एप्सिलॉन के इन बिटवीन है, हम इसको लिख सकते हैं कि जी एक्स माइनस एल का मॉडुलस एप्सिलॉन से लेस है। और किन एक्स के लिए है? उन सारे एक्स के लिए है जो डोमेन ए में से हैं और जिनके लिए एक्स माइनस सी का मॉडुलस ज़ीरो डेल्टा के इन बिटवीन है। तो बात प्रूव हो गई। जी बिल्कुल, यही प्रूफ करना था कि किसी भी पॉजिटिव एप्सिलॉन के लिए हम एक डेल्टा ढूंढ सकते हैं पॉजिटिव, कि जब भी हम x डोमेन में से लें और x माइनस सी का मॉडुलस ज़ीरो और डेल्टा के इन बिटवीन हो तो जी एक्स माइनस एल का मॉडुलस एप्सिलॉन से लेस होता है। और यही हमने कर लिया है। हमने कोई सा पॉजिटिव एप्सिलॉन लिया था और हमने एक डेल्टा ढूंढा है जो डेल्टा वन और डेल्टा टू में से मिनिमम है, जिसके लिए x माइनस सी का मॉडुलस ज़ीरो डेल्टा के इन बिटवीन हो तो जी एक्स माइनस एल का मॉडुलस एप्सिलॉन से लेस होता है। और इसका नतीजा ये निकला है कि limit x approaches to c g x किसके इक्वल है? एल के इक्वल है। और यही बात हम प्रूफ करना चाह रहे थे और हमने सैंडविच थ्योरम या स्क्वीज़ थ्योरम का प्रूफ कर लिया है। जब भी हमारे पास किसी फंक्शन की लिमिट सॉल्व ना हो रही हो और हम उस फंक्शन को दो फंक्शंस के इन बिटवीन बना सकें और बड़े और छोटे दोनों फंक्शंस की लिमिट सॉल्व होकर सेम आ रही हो, तो फिर दरमियान वाले फंक्शन की लिमिट भी वही हुआ करती है।
इसका इस्तेमाल कर लेते हैं। एक एग्जाम्पल है हमारे पास, हम लिमिट सॉल्व करना चाहते हैं x approaches to zero x into sine one over x और शो ये करना चाहते हैं कि इसका आंसर ज़ीरो है। सबसे पहला ख्याल इसकी लिमिट को सॉल्व करते हुए जो दिल में आता है वो ये आता है कि फंक्शंस के प्रोडक्ट की लिमिट को अलग-अलग कर लिया जाए, यानी हम सॉल्व कर लें limit x approaches to zero x और limit x approaches to zero sine one over x, और अगर हम यहाँ से कह लें कि इसका आंसर ज़ीरो है तो ओवरऑल आंसर ज़ीरो है। क्या कह पाएंगे? बिल्कुल नहीं कह सकेंगे। क्यों नहीं कह सकेंगे? क्योंकि जब भी हमने प्रोडक्ट की लिमिट अलग-अलग हल करनी होती है तो उसके लिए ज़रूरी होता है कि दोनों फंक्शंस की अलग-अलग लिमिट हल हो रही हो। ये जो प्रोडक्ट है जिन दो फंक्शंस का, उनमें से limit x approaches to zero x की लिमिट सॉल्व हो रही है और limit x approaches to zero sine one over x की लिमिट सॉल्व हो रही है या नहीं हो रही? नहीं हो रही। हम पहले प्रूव कर चुके हुए हैं लेक्चर नंबर 75 में कि limit x approaches to zero sine one over x exist नहीं करती है। अगर ये लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रही तो इस लिमिट का आंसर चाहे ज़ीरो आ जाए, हम इस प्रोडक्ट की लिमिट को अलग-अलग नहीं कर सकते, इस थ्योरम के मुताबिक नहीं कर सकते। हाँ, नेक्स्ट लेक्चर में एक और थ्योरम सीखेंगे जिसके मुताबिक हम इसको सॉल्व कर सकेंगे, लेकिन फ़िलहाल हमने जितना कुछ सीखा हुआ है उसके मुताबिक हम इस तरह से अलहदा अलहदा करके लिमिट सॉल्व नहीं कर सकते। हाँ, हम इस्तेमाल कर सकते हैं किसका? सैंडविच थ्योरम का, जो अभी हमने प्रूफ किया है कि अगर हमारे पास एक फंक्शन जी एक्स, दो फंक्शन एफ एक्स और एच एक्स के इन बिटवीन हो और हम दोनों की लिमिट सॉल्व कर सकते हो बड़े और छोटे फंक्शंस की, और दोनों की लिमिट का आंसर सेम आ रहा हो, तो दरमियान वाले फंक्शन की लिमिट का आंसर भी वही हुआ करता है। इसका इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। क्या x into sine one over x को मैं दो फंक्शंस के इन बिटवीन बना सकता हूँ? अगर आपको याद हो, बल्कि यकीनन याद आ रहा होगा कि साइन का आंसर हमेशा माइनस वन और वन के इन बिटवीन होता है। तो यहाँ पे ये जो साइन वन ओवर एक्स है ये माइनस वन और वन के इन बिटवीन है, और अगर मैं इस इनक्वालिटी को एक्स से मल्टीप्लाई कर लूँ तो वो फंक्शन जिसकी लिमिट मुझे सॉल्व करना है x into sine one over x, वो माइनस एक्स और एक्स के इन बिटवीन आ जाएगा और मैं सैंडविच थ्योरम का इस्तेमाल कर सकूँगा। और मैं चाहता हूँ इस इनक्वालिटी को एक्स से मल्टीप्लाई कर लूँ। किसी भी इनक्वालिटी को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करते हुए हमें एक बात का ख्याल करना होता है किस बात का? इस बात का कि जिस नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है। अगर पॉजिटिव है तो ठीक, अगर वो नेगेटिव है तो इनइक्वालिटी की सेंस चेंज हो जाएगी। यहाँ हम जिस एक्स से मल्टीप्लाई करने लगे हैं क्या वो पॉजिटिव है या क्या वो नेगेटिव है, कैसे पता चलेगा? हमारे पास जो x है वो अप्रोचेस टू zero है, zero के करीब है। और zero के करीब x कैसे हुआ करते हैं? Zero के करीब जो नंबर्स हुआ करते हैं वो पॉजिटिव भी हो सकते हैं, वो नेगेटिव भी हो सकते हैं। तो हमारा जो x है जिससे हमने मल्टीप्लाई करना है वो पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। तो x से मल्टीप्लाई करते हुए हमें इस बात का ख्याल रखना होगा कि जिस x से मल्टीप्लाई करने लगे हैं वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है। हम दो केसेस में इसको सॉल्व कर रहे हैं। एक दफ़ा अज्यूम कर रहे हैं कि x जिससे मल्टीप्लाई करना है वो पॉजिटिव है। अगर मैं इस इनक्वालिटी को x से मल्टीप्लाई कर लूँ तो minus x lesser equal to x into sine one over x और वो लेसर इक्वल टू एक्स। जिस फंक्शन की लिमिट सॉल्व करना है वो दो फंक्शंस के दरमियान सैंडविच बन गया है। बड़े फंक्शन की लिमिट सॉल्व कर सकते हैं आसानी से, छोटे फंक्शन की लिमिट आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, तो इस दरमियान वाले फंक्शन की लिमिट भी सॉल्व हो जाएगी अगर बड़े और छोटे फंक्शंस की लिमिट का जवाब सेम आ गया। तो ये जो बड़ा फंक्शन है इसकी limit x approaches to zero solve कर रहे हैं और ये जो छोटा फंक्शन है इसकी limit x approaches to zero solve कर रहे हैं। लेकिन एक छोटी सी एहतियात, क्या हमने यहाँ पे x पॉजिटिव लिए हैं? जब हमने x पॉजिटिव लिए हैं तो limit x approaches to zero तो नहीं सॉल्व कर पाएंगे। Limit x approaches to zero का मतलब होता है zero के करीब नंबर जो zero से छोटे भी हो सकते हैं, zero से बड़े भी हो सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास जो x है वो zero से बड़े हैं, तो क्या किया जाए? कोई बात याद आ रही है आपको? बिल्कुल सही याद आ रहा है। ऐसी सूरत में बेसिकली हम इसकी राइट हैंड लिमिट मालूम करेंगे, यानी हम x approaches to zero plus solve करेंगे। इसको हम राइट हैंड लिमिट कहा करते हैं। इस छोटे फंक्शन माइनस एक्स की आंसर zero आ जाएगा। Limit x approaches to zero plus इस बड़े फंक्शन x की सॉल्व करेंगे, उसका आंसर भी zero आ गया। बड़े और छोटे फंक्शन दोनों की राइट हैंड लिमिट का आंसर zero आ गया। तो जो दरमियान में फंक्शन है सैंडविच थ्योरम के मुताबिक उसकी right hand limit x approaches to zero का आंसर भी zero आ जाएगा। लिमिट नहीं सॉल्व हो पाई अभी, अभी सिर्फ राइट हैंड लिमिट सॉल्व हुई है। इसी तरह से लेफ्ट हैंड लिमिट भी सॉल्व करते हैं और क्या रिलेशन होती है किसी फंक्शन की लिमिट में और उसकी राइट हैंड और लेफ्ट हैंड लिमिट में? रिलेशन ये होती है कि जब राइट हैंड लिमिट और लेफ्ट हैंड लिमिट सेम आ जाया करती हैं तो फिर हम कहते हैं फंक्शन की लिमिट का भी वही आंसर है। राइट हैंड लिमिट हमने सॉल्व कर ली है, अब हम लेफ्ट हैंड लिमिट सॉल्व करने लगे हैं। ऐसे x से इस इनक्वालिटी को मल्टीप्लाई करने लगे हैं जो zero से छोटे हैं। जब हम ऐसे x से इनक्वालिटी को मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे ये जो लेसर इक्वल है ये ग्रेटर इक्वल में चेंज हो जाएगा, ये लेसर इक्वल ग्रेटर इक्वल में चेंज हो जाएगा। एक दफ़ा फिर हमारे पास जिस फंक्शन की लिमिट सॉल्व करना है वो दो फंक्शंस के दरमियान में आ गया है।
छोटे फंक्शन की लिमिट सॉल्व कर लेते हैं, बड़े फंक्शन की लिमिट सॉल्व कर लेते हैं। अगर जवाब सेम आ गया तो सेंटर वाले फंक्शन की लिमिट का भी यही आंसर होगा। लिमिट हम x अप्रोचेस टू zero इस बड़े फंक्शन माइनस एक्स की सॉल्व कर रहे हैं, लेकिन ये कौन सी लिमिट होगी? यहाँ पे x ज़ीरो से छोटे हैं, अगर x ज़ीरो से छोटे हैं तो ये लेफ्ट हैंड लिमिट होगी। X approaches to zero minus x की लिमिट सॉल्व की तो हमारे पास आंसर ज़ीरो आ गया। Limit x approaches to zero इस x की सॉल्व की तो भी आंसर ज़ीरो आ गया। इस छोटे फंक्शन की लेफ्ट हैंड लिमिट का आंसर ज़ीरो है, बड़े फंक्शन की लेफ्ट हैंड लिमिट का आंसर ज़ीरो है, तो सैंडविच थ्योरम के मुताबिक दरमियान वाले फंक्शन की लेफ्ट हैंड लिमिट का आंसर भी ज़ीरो ही है। हो सकता है आप एतराज़ करें कि आपने ये जो थ्योरम है सैंडविच, ये लिमिट के लिए प्रूफ करवाया था और यहाँ पे आप लेफ़्ट और राइट लिमिट के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। कोई बात नहीं है, कोई मसला नहीं है, परेशान नहीं होना है। ये थ्योरम लेफ़्ट हैंड और राइट हैंड लिमिट के लिए भी होल्ड करता है। यहाँ पे हमने लेफ़्ट हैंड लिमिट हल कर ली, राइट हैंड लिमिट हल कर ली उस फंक्शन की जिसकी लिमिट हल करना चाह रहे थे, और दोनों लिमिट्स का आंसर सेम आ गया है। क्योंकि लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों का आंसर सेम आ गया है, तो इसका मतलब है limit x approaches to zero x into sine one over x का आंसर भी ज़ीरो है। Limit x approaches to zero x into sine one over x की डायरेक्ट लिमिट हमसे हल नहीं हो रही थी, हमने with the help of sandwich theorem इसकी लिमिट को सॉल्व कर लिया है। आपके लिए छोटा सा होमवर्क है, इन्हीं सेम लाइंस के ऊपर आप limit x approaches to zero solve करेंगे। गेस करें किसकी, x into cos one over x की, और सेम लाइंस के ऊपर इसी तरह से आप इस लिमिट को सॉल्व कर पाएंगे। आज हमने सैंडविच थ्योरम का प्रूफ किया है और उसकी मदद से एक क्वेश्चन सॉल्व किया है और एक आपको करने के लिए कहा है। आज के लिए इतना ही रखते हैं, मज़ीद चीज़ें सीखेंगे नेक्स्ट लेक्चर्स में।